हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है 7-Zip कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11, 10, 8, 7 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है 7-Zip। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते ही यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही 7-Zip का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे विंडो के लिए दिखेगा, यहाँ से आप 64 बिट EXE download कर सकते हैं। इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ से आप 32 बिट का EXE download कर सकते हैं, या नहीं तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड दिख रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सारा डिटेल में दिख जाएगा क्या क्या डाउनलोड करना है, क्या क्या नहीं करना है। यहाँ पे आपको फुल डिटेल में दिख जाएगा, सारा लिंक दिख जाएगा, हर एक विंडो के लिए दिख जाएगा, यानी हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए आपको यहाँ पे EXE download करने के लिए दिख जाएगा। तो अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो के लिए, आप देख रहे हैं विंडो इंस्टॉलेशन EXE यहाँ पे आपको दिख जाएगा 64 बिट के लिए, 32 बिट के लिए। यहाँ पे जो सबसे टॉप पे होगा वही लेटेस्ट वर्जन होता है। इसके नीचे आप देखेंगे तो इससे ओल्ड वर्जन होगा। तो आप हमेशा कोशिश कीजिएगा लेटेस्ट वर्जन ही इंस्टॉल करने के लिए। हो सकता है आप जिस डेट में इस वीडियो को देख रहे हैं और इस डेट में आप इसको इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं, इससे ऊपर वाला वर्जन आ गया हो तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। सेम तरीके से आपको EXE download करके सेम स्टेप फॉलो करके आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। अब आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा आपके केस में कितने बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है, चाहे विंडो 11 हो, 10 हो, 8 हो, 7 हो, आप केवल ये चेक कीजिएगा आपके केस में कितने बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो सबसे पहले चेक कर लीजिएगा। उसके हिसाब से यहाँ पे आपको EXE download करना है। यदि आपको चेक करना नहीं आता है तो सबसे पहले वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, डेस्कटॉप के ऊपर आना है। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा दिस पीसी या माई कंप्यूटर, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रॉपर्टी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा यहाँ पे सिस्टम टाइप के आगे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। यदि आपके केस में यहाँ पे 32 बिट लिखा होगा तो आपको क्या करना है, 32 बिट का EXE download करके इंस्टॉल करना है। यदि आपके केस में 64 बिट लिखा होगा तो आपको क्या करना है, 64 बिट का EXE download करके इंस्टॉल कर सकते हैं। वैसे 64 बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम में आप 32 बिट या 64 बिट दोनों में से कोई से भी आप इंस्टॉल करके यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा 64 बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम में 64 बिट का EXE ही आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना चाहिए। जैसे आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे 64 बिट है, इसलिए मैं आपको 64 बिट का EXE download करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। सेम तरीके से आप 32 बिट का भी EXE download करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ से आप कंफर्म कर लीजिएगा आपके केस में कितने बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसके हिसाब से EXE आपको डाउनलोड करना है। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, फिर से आपको यहाँ पे ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद यदि आपके केस में वहाँ पे 32 बिट था तो आपको क्या करना है, यहाँ से 32 बिट का EXE download कर लेना है। यदि वहाँ पे 64 बिट था तो आपको क्या करना है, यहाँ पे 64 बिट के ऊपर आपको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी सेव करना चाहते हो पास सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा।
अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एज एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आप क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा। लेकिन आपको क्या करना है, हमेशा इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे आप देख रहे हैं रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करके इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा इंस्टॉलेशन का पाथ। यदि आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इंस्टॉलेशन पाथ भी चेंज कर सकते हैं, वैसे बाय डिफॉल्ट ही रहने दीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा इंस्टॉल, तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे सक्सेसफुल लिखा आ जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे इस तरह से क्लोज लिखा आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लोज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब यदि आप इस EXE को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो इसको यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। उसके बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे आप सर्च कीजिएगा तो 7-Zip यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे 7-Zip दिख जाएगा। इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं, या नहीं तो यहाँ पे आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे शॉर्टकट एक क्रिएट करके यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे कोई फोल्डर को जिप करना होगा तो यहाँ पे राइट क्लिक कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे शो मोर ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे भी दिख जाएगा 7-Zip और यहाँ पे भी आपको ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पे किस लिए यूज करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से इसको यूज कर सकते हैं। बाकी इसको कैसे यूज करते हैं इसके रिगार्डिंग मैं पहले वीडियो बना के रखा हूँ, इसका लिंक आपको आई बटन पे दिख जाएगा, उसके ऊपर आप क्लिक करके इस वीडियो को देख के इसको यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.